Hello Everyone, Welcome to Technorohes और ये वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊँगा कि आप कैसे जो एक YouTube का चैनल बना सकते हैं फ्री में और उसके उपर जो वो अपने वीडियो को अपलोड कर सकते हैं और उसके जरीए जो वो एक पैसे कमा सकते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा स्टेप पर स्टेप टूटोरियल्स बताऊँगा और बहुत सो लोग जो भी प्लानिंग कर रहेगी YouTube का चैनल बनाने के लिए और उसके उपर आप जैसी की सोचते हैं कि जो एड्वरडेजमेंट आते हैं और आपके help के वज़े से मेरे चैनल की growth भी होगी और आपकी वीडियो help होती रहेगी तो let's start तो सबसे पहले आपको बता देता हो कि यहां पर आपको जो वो चार चीज की requirements होगी यह चारो भी चीज जो फ्री है पहला जो Gmail account है उसके बाद आपका phone number है तीसरा जो bank account है और चौता जो आपके वीडियो से और Gmail account के बारे में बता रहता हो कि Gmail account आज की तारिक में सब के पास होता है और Gmail account आप जो Android phone यूज करते हैं तो प्लेश्टूर में भी आपका Gmail account जो वगएरा चलता है कि यह जो sign in का tab है इस तरीके से आपको यहाँ पे click करना है और जो भी आपके Gmail account आपको उससे जो वह login करना है तो यहाँ पे मैं इस account से जो login करने तो यह एक sample account है और password डाल देता हूँ उसके बाद जो हो मैं sign in कर देता हूँ तो जिस तरीके से मैं इसको sign in करोगा तो मेरे पास YouTube नया मतलब एक page खोल देगा और right में आप देख सकते हैं उपर की तरफ आप जो sign in का tab हड़ गया है और यह जो अप मेरा account बन गया है तो यह वही account है जो account मेरा Gmail का था उसी account से YouTube के अदर मैंने जो login कर दिया हूँ तो पहला step जो हमारा था Gmail account बना के YouTube में sign in करना तो वह पहला step जो आप complete हो गया है तो उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको जो यह menu है राइट के अंदर आप देख सकते हैं उपर के अंदर जो एक face बना हुए चोटा आपको उसके ओपर जो click करना है इस तरीके से और एक छोटा सा menu खुलेगा वहाँ पर आपको जो वह creator studio में click करना है जैसे आप creator studio में click करेगे तो आपके सामने एक नया page खुलेगा यह आपका जो page इसको dashboard बोलते है यहाँ पर आपका channel का नाम है और सारी details जो यहाँ पर दे देता है और left में यह जो panes है यह सब चो window के चोटे-चोटे panes है यह हमारा features है तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि आपको जाना है चैनल में जैसे आप चैनल में जाएगे तो आप देख सकते है राइट में आपको यह page खुल के देगा चोटा सा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह आपकी standing दिखा रहा है इस channel की standing की से good standing की copyright भी हमारा सही है यानि की कोई भी चीज हमने भी आप गलत नहीं किया कोई भी चीज हमारे क्लिक करना है इस तरीके से और यहां पर नया page open करके देगा और यहां पर देख सकते हैं अपनी country को select कर लिएगा तो आप जो अपनी country को इस तरीके से जो उसका text यानि कि यह call चाहिए यह text चाहिए यह simple code वेजेगा आपको उसको यहां पर आपके number डालना है और उसको verify करना है तो यहां पर आपको पहले अपना number डालना है तो इस तरीके से मैं अपना mobile number यहां पर add कर देता हूँ और जैसे ही मैं अपना mobile number यहां पर डालता हूँ तो आप देख सकते हैं यह जो आपका valid या यानि कि आपका जो personal mobile number है वो इसके उपर आपको add करके डालना ताकि हमेशा से आपको जो number हो यहां पर saved हो जाएगा फिर आपको एक text message आएगा write में आप देख सकते है इस तरीके स Google verification code बताएगा तो यह जो code आएगा हमें वो यहां पर डालना है next करने के बाद तो इस box के अंदर अभी मैं यह code डाल दुआ 785 846 तो यह सबका code होता है यह सबका unique code होता है यानि कि सबका code जो same नहीं होता है तो इस तरीके से यहां पर मैं यह code डाल देता हूँ उसके बाद जैसी code हम डाल देते हैं हमें जो submit करके आगे पहुंच जाते हैं अब जैसी मैं submit कर देता हूँ तो यहां पर लिखता है congratulations your YouTube account is now verified तो अब हम फिलाल के लिए जो verified हो गया यानि कि YouTube पे हम अभी वीडियोज डालके YouTube ने हमें verified करते है कि हाँ तुम हमारे साथ partnership कर सकते हो और हमा इसले चीज़ आपको करना है choose your country location तो monetization पर जाना है आपकी country को select करना है यहां पर देगी country जो by default अफगानिस्तान है तो हमें नीचे आना है हमारी country को इंडिया select करना है और एकदम नीचे की तरफ आना है और उसको जो वह सेफ करना है तो जैसी हम सेफ करते हैं तो हमारा जो monetization का जो option यानि कि जो advertisement हमारे वीडियो पर दिखती है उसको monetization बोलते है वह जो enabled हो जाएगा इस तरीके से मापको बता रहता हूं देखिए फिर समझाते हैं हमारे dashboard की तरफ और हमारे channels की तरफ हम फिर से जाते हैं आप यहां पर देख सकते हैं नीचे की तरफ monetization अप जो enable क करने का option दे दिया यानि कि आप हम जो वह यानि कि इसके काबिल हो गए कि ताकि हम जो अपनी वीडियो को वीडियो को अप्लोड करके advertisement डाल सकते हैं लेकिन यहां पर आपको बता रहा है आपको पहला जो अपना Google Adsense को enable करना पले का इसको जो वह चलाने के लिए तो यहां प फिर से आते हो enable my account पर क्लिक करते हुग तो अब देख सकते हैं अभी मैं फिर से आया हूँ और आप जो मैं इसके ऊपर जो एक wow a upload कर दें सेंपल वीडियो फिर से जो में इनेेबल पर क्लिक करता हूं इस तरीक से और आप देखें कि यहाँ परीटुकर करूँगा तो यहाँ पर मेरे सामने window सामनी open होके आ जाएगा उसका मतलग है कि मेरे चैनल उन्होंने एक video verify कर दिया है अब जो मुझे वो यहां पर आगे बढ़ने की permission दे देगा तो इस तरीके से आप देख सकते हैं यहां पर enable यहां पर वीडियो पर माई account पर क्लिक कर लेता हूं और यहां पर विंडो ओपन होके आगा है इस तरीके से यहां पर सारे अब क्या हो गया कि मेरे चैनल के ओपर जो भी वीडियो अब क्या हो गया कि मेरे चैनल के ओपर जो भी वीडियो होगे उसके ओपर आप जो वह advertisement आना शुरू हो जाएगी जी हां तो अब जो भी advertisement आती है उसके जरीए जो मैं पैसे कमा बिल्कुल भी सकता हो लेकिन अब आपको जो पैसे कमाना तो account के लिए आपको set करना पड़ागा कि ताकि पैसे आपके account में set हो जाए तो यह यहाँ आप देख सकते हैं जैसे मैंने monetize किया तो यहाँ पर मुझे वह रहा लिंक मा अकाउंट करो गूगल एट्सेंट तो मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ गूगल एट्सेंट पे और यहां से जो मैं अपने account को जो हो verify कर लोगा तो इस link पर मैंने क्लिक किया और एक म मैंने यहाँ पर sign-in कर लिया हूँ तो sign-in जो automatically कर लेगा मेरा account already set up आप जैसे की देख सकते थे मेरा account set up किया था तो यह मैं sign-in कर लेता हूँ और उसके बाद आपको second options बताएगा यहाँ पर आपको वेबसेट बताओ फिलाल हमारे पास तो कोई website है नहीं तो हम क्या करेगे साइड में options दिया है I don't have a website मैं इस पर click कर दूगा एक window open होगा इसको फिर से आपको कुछ नहीं करना है पढ़ना है तो पढ़ सकते इसको close कर देना है तो वह क्या करेगा automatically मेरा channel का URL यहाँ पर set कर लेगा इस तरह किसा आप देख सकते है ठीक है फिर आपको फिर से next करना है save and continue करना है और आपको तीसरे option की तरफ लेके जाएगा और तीसरे options के ऊपर जो आपको थोड़ी से अपनी personal information यहाँ पर दालना है और जो भी information आप दालेंगे उसको जो वह एकदम से बराबर set करना है तो यहाँ पर देख सकते हैं यह तीसरा window आया है और यहाँ पर आपको दून लेता हूँ और को तता set कर लेता हूँ इस तरीके से अकाउंट टैब आपको यहाँ पर set करना है individual या business तो मैंने जो फिला लेव individual set किया हूँ फिर आपको अपना address दालना है यहाँ पर मैंने ऐसे दाला हूँ कि Google की तरफ से आपको card आएगा वह letter आएगा उसके अंद से अपने YouTube के अपर अपना account activate किया था तो यहाँ पर मैं फिर से अपना mobile number दालने के बाद आपको नीचे submit में application पर क्लिक करना है जैसे आप submit में application पर क्लिक करें के तो यह आपको बोलेगा कि emails वगरा को आपको preference करना बहुत जरूरी है इस तरीके से यह आपको error देदेगा त सोटा सा यह सारे box को आपको tick करना है yes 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 करके जो हो इसको tick करना है इस तरीके से और फिर आपको submit application करना है तो जैसे आप submit कर लेगे उसके बाद यह क्या करेगा कि आपको जो हो आपके YouTube account के अपर automatically redirect कर लेगा इस तरीके से यहाप एक open page होगा इसको yes करना है और आपको जो नीचे की तरफ जो उसे accept करना है तो यहां पर लिखा है redirecting you back to YouTube अब फिर से आपको जो आपके YouTube के पेच पे लेके जाएगा और वहां पर आपको बोलेगा का your action application has been submitted और यह review होगा यह एक हफता लगे कर आपको review करने के लिए review हो जाएगा उसके बाद आपके account में जो हो पै on करना है अगर आपका monetization on नहीं होगा तो आपको जो यह वह advertisement नहीं आएगा और आपको जो पैसे नहीं मिलेगा तो यहां पर आपको basic चीजे मैंने बता देता है कि क्या चीजे लगती है YouTube के account यह वह set करने करे तो आप देख सकते ही for example मेरे sample video है तो मैं video manager में जाता हूँ और उसको यह वह on करना है तो इस तरीके से आप उसको on कर लिए जिएगा और उसके बाद जो अपनी settings को नीचे की तरफ जो वह save कर लेना है तो जैसे कि आप save कर लेगे तो आप जैसे कि अब अभी dashboard पर जाएगे या video manager में जाएगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपके जो चैनल के ओपर जो भी आप videos डाल रहे हैं वह जो monetize हो गए है और उसके पर advertisement आ जाएगे और आप जो उसकी तरी जो पैसे कमा सकते इस तर करना है कि Google Adsend में जाना है इस तरीके से आप लिंक उपर देख सकते हैं आप मैं अपने वीडियो को decision में आपको लिंक दे दूँगा आपको जाना है तो जैसे आप चैनल ओपन करेंगे आपको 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 नहीं verify करने कि जभी जरूरत पड़ेगी तो जैसा आपक करते ही आपकी screenshot डेख लिजीगा उसी सबसे आप जो अपने चैनल के ओपर अकाउंट सेट कर सकते हैं और हर महीने आपको आपके YouTube की आकाउंट के दो पैसे आ जाएगे ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया इसी तरीके से में आपको नए वीडियो देत SMILING